नमस्कार। बीएससी पार्ट फर्स्ट के physical chemistry के चैप्टर Gaseous State में आज हम deviation from ideal gas behaviour अर्थात आदर्श गैस व्यवहार से विचलन का अध्ययन करेंगे। पिछले लेक्चर्स में हमने देखा कि वे गैसेस जो आदर्श गैस समीकरण का पालन करती है आदर्श गैस कहलाती हैं, परंतु वास्तव में कोई भी गैस आदर्श गैस नहीं है। एक मोल गैस के लिए अगर हम आदर्श गैस समीकरण देखें तो आदर्श गैस समीकरण क्या होगा? P V equal to R T, या हम ये कह सकते हैं P V upon R T equal to one, या P V upon R T equal to Z, जो कि वन के बराबर है आदर्श गैस के लिए। यहाँ जेड जो है वो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर या संपीड़िता गुणांक कहलाता है, अर्थात पी बी पी बी और आर टी का अनुपात या P V upon R T संपीड़िता गुणांक कहलाता है। तो P V upon R T व्यंजक को संपीड़िता गुणांक जेड से व्यक्त करते हैं और आदर्श गैस के लिए यह संपीड़िता गुणांक का मान या कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का मान एक होता है, परंतु वास्तव में केवल शून्य दाब पर ही, केवल जीरो दाब पर ही Z इक्वल टू वन होता है। अन्य दाब पर जेड का मान एक से कम या अधिक होगा, अर्थात गैस का व्यवहार आदर्श व्यवहार से विचलित होगा या विचलन दर्शाएगी। संपीड़ित गुणांक जेड तथा दाब पी के मध्य हम ग्राफ प्लॉट करते हैं। इस ग्राफ को हम अमेगेट कर्व या अमेगेट वक्र कहते हैं। हमें संपीड़िता गुणांक जेड और पी के बीच जो ग्राफ खींचते हैं या जो अमेगेट कर्व है वो किस तरह से प्राप्त होंगे, वो अमेगेट कर्व हमें इस तरह से प्राप्त होंगे। यानी हम कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड और पी के बीच ग्राफ खींचे अलग-अलग गैसेस के लिए तो वह अलग-अलग वक्र प्राप्त होते हैं। यदि आदर्श गैस के लिए अगर हम वक्र खींचें तो ये जो डॉटेड लाइन है, ये डॉटेड लाइन आदर्श गैस के लिए अमेगेट वक्र को बताती है। यानी हम देखते हैं कि दाब के साथ जेड का मान अपरिवर्तित रहता है, यानी कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड वन रहेगा चाहे हम दाब कितना ही बढ़ा दें। लेकिन वास्तविक गैसों के लिए अगर हम वक्र देखें तो वो इस तरह से आएगा, हाइड्रोजन के लिए, ऑक्सीजन के लिए ये, सी ओ टू के लिए लिए, या एच ई के लिए लें, हम हीलियम के लिए लें तो वो इस तरह से आएगा। इस वक्र से क्लियर है कि जीरो दाब पर शून्य दाब पर सभी गैसों के लिए कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड का मान एक होता है, अर्थात शून्य दाब पर या बहुत ही कम दाब पर जो गैस है वो आदर्श व्यवहार की तरह व्यक्त करती हैं, यानी आदर्श व्यवहार व्यक्त करती है, आदर्श गैस की तरह व्यवहार करती हैं। उस स्थिति में यानी शून्य दाब पर Z equal to one होगा, अर्थात वो आदर्श गैस होगी। लेकिन जैसे जैसे हम दाब बढ़ाते हैं तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर, जैसे हम CO2 के लिए लें, हमने दाब बढ़ा, शून्य दाब पर तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान एक है, लेकिन जैसे जैसे हम दाब बढ़ाते हैं कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का मान कम होगा और एक दाब के बाद कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का मान बढ़ता जाता है और यह है एक से लास्ट में बहुत अधिक दाब पर यह एक से अधिक हो जाता है। इसी तरह से हम O2 के लिए लें, ऑक्सीजन के लिए, तो शून्य दाब पर कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान जीरो है, लेकिन जैसे ही हम दाब बढ़ाते हैं कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का मान एक से कम होता जाएगा और फिर पुनः कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान एक से अधिक होता जाएगा, यानी एक से अधिक हो जाएगा। ऑक्सीजन के लिए अगर हम लें तो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जो अमेगेट वर्क वक्र है वो इस तरह से होगा। अगर हम हाइड्रोजन के लिए लें तो हाइड्रोजन के लिए कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर सभी दाब पर, शून्य दाब के अतिरिक्त अन्य सभी दाब पर कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान हमेशा एक से अधिक होगा। इसी तरह से हीलियम के लिए भी कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान एक से अधिक होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जब Z बराबर वन हो तो गैस आदर्श गैस होगी। जब कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान एक से कम हो, यानी एक से, यानी कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का मान Z से एक से कम है, या, या हम कहें कि वक्र आदर्श वक्र से नीचे है, तो गैस की संपीड़ितता आदर्श गैस से अधिक होगी, यानी गैस आसानी से द्रवित हो जाती है। तो हम ये कह सकते हैं कि CO2 gas जो है इसके लिए कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान एक से कम है, तो यह आसानी से द्रवित हो जाती है, यानी इनकी कंप्रेसिव संपीड़ितता अधिक होती है। लेकिन अगर जैसे हम हाइड्रोजन और हीलियम के लिए लें, इन गैसेस के लिए कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर Z का मान एक से अधिक है, तो इनकी संपीड़ितता आदर्श गैस से कम होगी और साधारण ताप पर आसानी से द्रवित नहीं होगी। तो हम ये कह सकते हैं कि जो कर्व है उनका आदर्श गैस से ऊपर जाना, यानी जो कर्व है गैसों के जो कर्व है वो ये है ideal gas के लिए कर्व है, इससे ऊपर जो कर्व जा रहे हैं इन कर्व का ऊपर जाना दाब बढ़ने पर घटती संपीड़ितता को व्यक्त करता है, यानी जैसे ही दाब बढ़ेगा संपीड़ितता घटेगी, अर्थात जेड का मान एक से अधिक होना संपीड़ितता घटती, संपीड़ितता के घटने को व्यक्त करता है।
अब हम ताप का प्रभाव लें। किसी एक ही गैस, जैसे हम एथिलीन के लिए संपीड़ता फैक्टर, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड और दाब के अलग-अलग ताप पर वक्र खींचे तो वो हमें इस चित्र के अनुसार प्राप्त होंगे। यानी अगर हम एथिलीन गैस के लिए, अभी हमने अमेगेट वर्क देखे वो अलग-अलग गैसेस के लिए थे। अगर हम एक ही गैस जैसे एथिलीन लें और उसकी अलग-अलग ताप पर कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड और पी के बीच ग्राफ खींचे तो वो ग्राफ इस तरह से प्राप्त होगा। ग्राफ से स्पष्ट है कि गैस का ताप जैसे जैसे बढ़ता है वक्र का ढाल घटता जाता है। यानी हम जैसे देखते हैं जा रहे हैं कि 200 केल्विन पर जो वक्र हमें मिलेगा कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर और पी के बीच, वो इस तरह से आएगा। अगर हम ताप बढ़ा दें, यानी आप 500 कर दें, तो वक्र का जो ढाल है वो कम हो जाएगा, अब हमें इस तरह से मिलेगा, यानी यह आदर्श गैस के वक्र के और थोड़ा समीप आ जाएगी। अगर हम टेम्परेचर और बढ़ा दें, यानी 624 कर दें, तो जो वक्र हमें मिलेगा वो लगभग आदर्श गैस के वक्र के समीप होगा। और अगर हम टेम्परेचर और अधिक बढ़ा दें तो यह एक से अधिक होगा। तो हम क्या कह सकते हैं कि गैस का ताप जैसे जैसे बढ़ता है वक्र का ढाल घटता जाता है। 624 केल्विन ताप और 200 एटमॉस्फेयर दाब पर एथिलीन के लिए जो वक्र है वो आदर्श वक्र के समीप होगा। यहाँ हम देख रहे हैं कि 624 केल्विन ताप और 200 एटमॉस्फेयर पर, ये लगभग हमारा, हम ये कहें ये 200 एटमॉस्फेयर दाब है इस पर, यह जो वक्र है बिल्कुल आदर्श गैस के वक्र के बराबर या समीप चल रहा है। तो यहाँ यह है आदर्श व्यवहार या गै, ये जो गैस है आदर्श व्यवहार दर्शाती है, अर्थात जेड का मान लगभग एक हो जाता है, या हम ये कह सकते हैं कि बॉयल नियम का पालन करता है। इस ताप को, यानी 624 केल्विन ताप है, इसको हम बॉयल ताप कहते हैं। तो बॉयल ताप को हम किस तरह से परिभाषित कर सकते हैं? वह ताप जिस पर शून्य से दाब के पर्याप्त क्षेत्र में कोई गैस बॉयल के नियम का पालन करती हो, वह उस गैस का बॉयल ताप कहलाता है। एथिलीन के लिए जो बॉयल ताप टीबी है वो 624 केल्विन होगा। यानी इस वक्र से हम देखें तो बॉयल ताप 624 केल्विन ताप पर यह जो है आदर्श गैस की तरह व्यवहार दर्शाती है।
अब आदर्श व्यवहार से विचलन के कारण हम देखें, गैसें जो हैं आदर्श गैस होनी चाहिए, परंतु वास्तव में कोई भी गैस आदर्श नहीं है। तो आदर्श व्यवहार से विचलन के क्या कारण है? हमने अणुगति सिद्धांत में पॉस्टुलेट्स देखे, उस पॉस्टुलेट्स में दो पॉस्टुलेट्स को हम लें, ये दो पॉस्टुलेट्स ही डेविएशन के कारण है। एक में एक पॉस्टुलेट्स था गैस के अणुओं का आयतन संपूर्ण गैस के आयतन की तुलना में नगण्य माना जाना, और दूसरा पॉस्टुलेट्स गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल नगण्य माना जाना। इसमें सबसे पहले ले हम गैस के अणुओं का आयतन संपूर्ण गैस के आयतन की तुलना में नगण्य मानना, या हम ये कहें the volume of gas molecule is negligible in comparison to the total volume of occupied by the gas. हम इसको इस तरह से देखें, जैसे मान लो ये गैस का एक पात्र है जिसमें गैस है, और इस गैस में यानी गैस ने इस पात्र के आयतन के बराबर स्थान घेरा हुआ है। अब इसमें एक मान लो एक ये मॉलिक्यूल है गैस का, इस मॉलिक्यूल का जो आयतन है इस संपूर्ण आयतन की तुलना में हम नगण्य मान सकते हैं। ठीक है, जैसे हम ये कहें कि एक समुद्र है, उस समुद्र में जल है, उस जल में एक लोटे जल का आयतन लगभग नगण्य है। लेकिन अगर इस गैस के आयतन को मैं कम कर दूँ, यानी दाब बढ़ा दूँ और ताप कम कर दूँ, या तो बहुत अधिक दाब बढ़ाते जाएँ, जैसे सामान्यतः हम ये मानते हैं कि सामान्य ताप और दाब पर जो गैस के अणु का आयतन है वो गैस के अणु का आयतन संपूर्ण गैस के आयतन की तुलना में point zero one four percent होता है। अब अगर मैं गैस का आयतन 100 गुना यानी गैस का दाब बढ़ा दूँ तो गैस का जो आयत, गैस के अणु का, सॉरी, गैस का आयतन है वो 100 गुना कम हो जाएगा, यानी दाब मैं 100 गुना बना दूँ तो आयतन कम हो जाएगा, आयतन कम होगा तो अब गैस के अणु के कंपैरेटिव, गैस की तुलना में गैस के अणु का आयतन अब घटकर कितना हो जाएगा, 0.14%। अब मान लो मैं दाब 1000 गुना बढ़ा दूँ तो आयतन और कम हो जाएगा, तो अब आयतन और गैस के अणु का, गैस का आयतन और कम हो जाएगा, जिसके कारण गैस के अणु की तुलना में गैस का आयतन अब कितना हो गया, 1.4, यानी गैस के अणु का आयतन संपूर्ण आयतन की तुलना में 1.4% हो गया। और अधिक बढ़ा दूँ तो 14% हो जाएगा। तो हम इसको नगण्य नहीं कर सकते। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर गैस का दाब अगर हम बढ़ाते हैं और ताप कम करते हैं तो गैस का आयतन कम होता जाएगा और एक स्थिति में हम गैस के अणु का आयतन संपूर्ण आयतन की तुलना में नगण्य नहीं मान सकते। तो यही कारण है कि यह आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाती है। यानी उच्च दाब पर गैस जो है आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाएँगी। नेक्स्ट, दूसरा कारण हम लें, गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल नगण्य माना जाना। There is no force of attraction between the gas molecules. सामान्य ताप और दाब की परिस्थिति में गैस के अणु के मध्य रिक्त स्थान अधिक होता है, जिसके कारण गैस के अणु दूर दूर होते हैं और दूर दूर विचरण करते हैं। लेकिन जैसे ही हम दाब बढ़ाते हैं और या ताप कम करते हैं तो उच्च दाब और कम ताप पर गैस के अणुओं का आयतन कम हो जाएगा और गैस के अणुओं के मध्य जो आयतन कम होने के कारण गैस के अणुओं के मध्य रिक्त स्थान भी कम हो जाएगा और गैस के अणु पास पास या नज़दीक आ जाएँगे। अब गैस के अणुओं के मध्य रिक्त स्थान कम होने और उनके गैस के अणु के पास पास आने के कारण उनमें आकर्षण बल अवश्य लगेगा और आकर्षण बल लगने, लगता है, इसके कारण यह आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाती हैं। क्योंकि गैस पॉस्टुलेट्स में तो माना है कि गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल नहीं है, लेकिन उच्च दाब और निम्न ताप पर गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल अवश्य होगा, जिसके कारण यह विचलन दर्शाएँगे। अब इस के पक्ष में हम दो प्रमाण हैं जिससे कह सकते हैं कि गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल होता है। पहला है हम ले गैसों का द्रवीकरण। गैस के गैस का द्रवीकरण हम दो कंडीशन, दो तरह से कर सकते हैं। एक तो बहुत कम ताप करके और बहुत अधिक दाब बढ़ाकर। जब हम बहुत अधिक दाब बढ़ाते हैं और ताप कम करते हैं तो गैस के अणुओं के मध्य जो रिक्त स्थान में कम हो जाता है ना, गैस का आयतन कम होगा और गैस के अणु पास पास आ जाएँगे और पास पास आने के कारण उनके मध्य आकर्षण बल उत्पन्न होगा और जिसके कारण वो द्रव में परिवर्तित हो जाएगा। अगर गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल नहीं होता तो गैस द्रव में परिवर्तित नहीं होती। तो ये कह सकते हैं कि अगर गैस का लिक्विफिकेशन हो रहा है तो इसका मतलब गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल पाया जाता है। दूसरा हम लें जूल थॉम्सन प्रभाव, जूल थॉम्सन इफेक्ट। दो जूल थॉम्सन इफेक्ट भी गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल को बताता है। जूल थॉम्सन इफेक्ट क्या है? यदि हम किसी गैस को एक छोटे से अपर्चर से, एक छोटे से छेद से उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर प्रसारित करते हैं तो गैस का ताप कम हो जाता है, यानी गैस ठंडी हो जाती है, शीतल हो जाती है। इसे हम जूल थॉम्सन इफेक्ट कहते हैं, जूल थॉम्सन प्रभाव कहते हैं। अब जूल थॉम्सन प्रभाव क्यों होगा? जब गैस बहुत अधिक दाब क्षेत्र में होगी, यानी गैस का आयतन कम होगा, गैस पर दाब अधिक लगेगा, तो इसका मतलब गैस के अणु पास पास है और उनके बीच आकर्षण बल है। जैसे ही हम गैस को कम दाब क्षेत्र की ओर विसरित होने देते हैं तो गैस के अणु दूर दूर हो जाते हैं, यानी गैस के अणु को दूर दूर होने के लिए गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल है उसको तोड़ना पड़ेगा। आकर्षण बल को तोड़ने के लिए ऊर्जा का उपयोग होगा और जिससे गैस का ताप कम हो जाएगा। ठीक है, इसी कारण से गैस का, गैस जो है ठंडी हो जाती है, गैस का ताप कम हो जाता है। तो इस जो जूल, जूल थॉम्सन इफेक्ट है वो गैस के मध्य, गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल को व्यक्त करता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर जेड क्या होता है और जेड का मान यदि एक है तो वो आदर्श गैस है, लेकिन वास्तविक गैसें जो हैं उनके लिए जेड का मान एक से कम या अधिक होता है और जो आदर्श गैस है वो वास्तविक गैस की तरह व्यवहार करती हैं। और आदर्श व्यवहार से उनका विचलन का कारण क्या है? जो दो कारण थे, एक तो गैस के अणु का आयतन संपूर्ण गैस के आयतन की तुलना में नगण्य माना जाना और दूसरा कारण था गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल को नगण्य माना जाना, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसी कारण से गैस आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाती है। Thank you.